मकर संक्रांति के बाद उत्तर भारत ठंड से कांप रहा है। मौसम विभाग ने इसे कोल्ड डे की संज्ञा दी है। जान लें कि जहाँ सूर्य देव दक्षिणायन से उत्तरायण यानी मकर राशि में प्रवेश करते हैं तो ठंड भी कम होने लगती है। लेकिन इस वर्ष मौसम चक्र कुछ और दिशा में जा रहा है। पहाड़ों में हिमपात और मैदानी क्षेत्रों में लगातार कई दिनों से हो रही बारिश के बाद ठंड पहले से ज़्यादा बेहाल कर रही है। रविवार को कानपुर मंडल के जिलों में घना कोहरा छाया रहा। हालाँकि दिसंबर का महीना स्पष्ट रूप से बिना किसी कोहरे के गुजरा। वहीं पहाड़ों में निष्क्रिय मौसम प्रणाली ने भी बर्फबारी में देरी की, जो जनवरी तक लुढ़क गई। आज सुबह न्यूनतम तापमान 4 से 5 डिग्री सेल्सियस के बीच रहा, जिसके परिणाम स्वरूप 100 प्रतिशत आर्द्रता और शून्य हवा की स्थिति रात और सुबह तक बनी रही।
चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के मौसम विज्ञान विभाग से मैं कृषि मौसम वैज्ञानिक एस एन सुनील पांडे। जैसा कि मौसम विज्ञान विभाग का पूर्वानुमान है कि अगले 48 घंटों तक कोहरे की स्थिति बनी रहेगी और जिस तरह शीतलहरी चल रही है वो पूरा कानपुर मंडल सहित पूरे गंगा के मैदानी भागों में बिहार तक अपना असर डालेगी। लेकिन इसके बाद थोड़ा कोहरा छटने की उम्मीद है क्योंकि हवाओं की गति थोड़ी तेज होगी। किसानों को सलाह दी जाती है कि वो अपने खेतों में पाला से बचाव की इंतजाम कर लें, क्योंकि आगे तापमान गिरने की भी संभावना लग रही है। धन्यवाद।